नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के अंतर्गत 15 फरवरी 2023 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को पढ़ेंगे। अगर आप करंट अफेयर्स के पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाता है। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं आज के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, आपके सामने पहला प्रश्न है, खेलो इंडिया यूथ गेम के पांचवें संस्करण में पदक तालिका में कौन शीर्ष पर रहा? दोस्तों, जैसा कि हम लोगों ने बात कर लिया है कि खेलो इंडिया यूथ गेम का पांचवा संस्करण एमपी में हो रहा है और पूछा गया है कि इसमें पदक तालिका में शीर्ष पर कौन रहा। तो दोस्तों, 161 पदक के साथ महाराष्ट्र पहले स्थान पर रहा है, हरियाणा का दूसरा स्थान है और मध्य प्रदेश का तीसरा स्थान है। याद रखिएगा, पदक तालिका में सबसे ऊपर महाराष्ट्र, दूसरे नंबर पर हरियाणा और तीसरे नंबर पर मध्य प्रदेश। आइए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न है, ललिता लाजमी का हाल ही में निधन हो गया, वह कौन थे? दोस्तों, ललिता लाजमी एक चित्रकार थी, ठीक है। और ये जो ललिता लाजमी है वो बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता गुरुदत्त की बहन है, तो इसलिए भी खास हो जाता है। याद रखिएगा, ललिता लाजमी जिनका हाल ही में निधन हो गया वे चित्रकार थी, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। तीसरा प्रश्न है, जी ट्वेंटी की अध्यक्षता का जश्न मनाने के लिए किसने G twenty theme Q R code launch किया? दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, वर्ष 2023 के लिए भारत को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता मिली है और इसी अध्यक्षता को जश्न मनाने के लिए पेटीएम ने G twenty Q R launch किया है। तो इसका सही आंसर होगा पेटीएम। जी हाँ, पेटीएम ने G twenty Q R code launch किया है। किस लिए लॉन्च किया है? तो जी ट्वेंटी की अध्यक्षता का जश्न मनाने के लिए। आइए आगे बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की ओर। चौथा प्रश्न है, मोहम्मद शहाबुद्दीन किस देश के बाईसवें राष्ट्रपति होंगे? दोस्तों, मोहम्मद शहाबुद्दीन बांग्लादेश के बाईसवें राष्ट्रपति होंगे। बांग्लादेश, तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका है और मुद्रा टका है। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री की बात किया जाए तो शेख हसीना। आइए आगे बढ़ते हैं पांचवें प्रश्न की ओर। पांचवा प्रश्न है, किस देश के राष्ट्रपति ने आईआईटी इंदौर के छात्रों को ग्लोबल बेस्ट एम गोव पुरस्कार से सम्मानित किया? यह पुरस्कार कहाँ दिया गया है? तो वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट जो कि दुबई में आयोजित किया जा रहा है। दुबई कहाँ है? यूएई में। और कहाँ के राष्ट्रपति ने इन्हें पुरस्कार दिया है? तो जो इसका सही आंसर होगा वो होगा मिस्र। मिस्र के राष्ट्रपति कौन है? अब्देल फतेह अल सीसी, जो कि 26 जनवरी को मुख्य अतिथि के रूप में भारत आए थे। तो याद रखिएगा, आईआईटी इंदौर के छात्रों को ग्लोबल बेस्ट एम गो पुरस्कार से किसे, किसने सम्मानित किया? तो मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी। आइए आगे बढ़ते हैं छठे प्रश्न की ओर। छठा प्रश्न है, किस बैंक ने ऑफलाइन डिजिटल भुगतान के लिए offline pay pilot project launch किया? दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, डिजिटल पेमेंट करने के लिए ऑनलाइन होने की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन अब H D बैंक ने एक ऐसा प्रोजेक्ट लॉन्च किया है जिसके माध्यम से आप डिजिटल पेमेंट ऑफलाइन भी कर सकते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो एचडीएफसी बैंक होगा। याद रखिएगा, एचडीएफसी बैंक ने ऑफलाइन डिजिटल भुगतान के लिए ऑफलाइन पे पायलट प्रोजेक्ट लॉन्च किया। आइए आगे बढ़ते हैं सातवें प्रश्न की ओर। सातवां प्रश्न है, प्रधानमंत्री मोदी कहाँ आदि महोत्सव का उद्घाटन करेंगे? दोस्तों, आदि महोत्सव का आयोजन किया जाएगा इस बार दिल्ली में, और दिल्ली में इसका उद्घाटन कौन करेंगे? तो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। आइए आगे बढ़ते हैं आठवें प्रश्न की ओर। आठवां प्रश्न है, हुंडई मोटर इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया? तो दोस्तों, अभी हाल ही में हुंडई मोटर ने यास्तिका भाटिया और रेणुका सिंह ठाकुर को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। तो इसमें उपयुक्त में से दोनों आंसर सही होगा, ठीक है, याद रखिएगा, हुंडई मोटर ने यास्तिका भाटिया और रेणुका सिंह ठाकुर को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। आइए आगे बढ़ते हैं नौवें प्रश्न की ओर। नौवां प्रश्न है, भारत की पहली एसी डबल डेकर बस कहाँ शुरू हुई? दोस्तों, भारत की पहली एसी डबल डेकर बस मुंबई में शुरू हुई है, याद रखिएगा, मुंबई इसका सही आंसर है। आइए बढ़ते हैं दसवें और अंतिम प्रश्न की ओर। दसवां और अंतिम प्रश्न है, India international sea food show का तेईसवां संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? दोस्तों, पूछा जा रहा है India international sea food show जिसका तेईसवां संस्करण होगा या कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इसका आंसर होगा कोलकाता। याद रखिएगा, कोलकाता बिल्कुल सही आंसर है। तो दोस्तों, इसी के साथ आज का हमारा दस करंट अफेयर्स का ये वीडियो समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे। धन्यवाद।